Hitech pipe, Amit Saini ji जानना चाहते हैं इसके बारे में। एक सौ दो रुपये पे इन्होंने खरीदा है, रखना चाहते हैं, तो पूछ रहे हैं आपकी सलाह क्या है?
Hi tech pipes जी, हम्म,
जी, एक सौ दो रुपये पर खरीदा है इन्होंने।
102 पे खरीदा, ओके जी, बड़े ज़बरदस्त जगह आपने खरीदा है भाई साहब, अच्छी चीज़ नहीं है। आपको खरीदने के पहले किसी से पूछना चाहिए था, अगर नहीं पूछा है तो आपने अच्छा काम नहीं किया है। अब आपने वहाँ पे खरीद लिया है तो आपको ये बताऊँ कि देखिए उसके अगेंस्ट का करेक्शन शुरू हो गया है। ऐसा नहीं है, पहली पॉइंट, पहला पॉइंट ये है आपने सही जगह नहीं खरीदा है। दूसरी जगह, दूसरा पॉइंट ये है खरीदने का स्टॉक है ट्रेंड के हिसाब से, लेकिन 102 खरीदने की जगह नहीं। क्या थ्रोबैक पे खरीदेंगे तो आपका रिस्क और रिवार्ड अच्छा मेंटेन होगा और फिर आपके लिए फायदा रहेगा। अब जो देखिए आप जो ये थ्रोबैक आया था इसका और आज का जो लो है ना, ये लो के टुवर्ड्स का भी आए तो खरीद के 80 के आसपास स्टॉप लॉस मेंटेन करते तो आपको एक जेन्युइन बाई बनता था। ये गलत तो उसमें भी जा सकते हैं, क्यों नहीं जा सकते हैं, लेकिन वो बाई करने का मेथड सही है। उसमें बाई चांस आप प्रॉफिट नहीं करेंगे, उसमें आप बाई मेथड प्रॉफिट करेंगे। दोनों में फर्क है। अगर आप 102 में खरीद के ऐसा नहीं किया प्रॉफिट नहीं कर सकते, लेकिन वो प्रॉफिट बाई चांस है, आपकी कोई उसमें बहुत अच्छी मेहनत नहीं है, वो भगवान का दिया हुआ प्रॉफिट है। लेकिन आप कभी इसको 90 के तरफ खरीदते, जो इसका लो है आज का, तो ये बाई मेथड होता, जहां पे 80 के नीचे का स्टॉप लॉस होता और फिर आप आराम से वेट कर सकते थे अपसाइड का। ये आपके लिए एजुकेशन की बात हो गई। अब रही बात दूसरी बात कि इसमें क्या हो सकता है, जब तक 80 नहीं, 80 के नीचे क्लोज नहीं होता है तब तक इसमें किसी भी तरह से ट्रेंड चेंज नहीं होता है। राइज बहुत शार्प है तो फॉल भी वैसे ही शार्प होगा। कहाँ तक होगा अंदाजा नहीं है, हो सकता है कि 85 से लेके 88 के रेंज तक भी ये करेक्ट करे, ये पॉसिबल रहता है। लेकिन जब तक 80 के नीचे क्लोज नहीं है इसकी ट्राजेक्टरी अप है। कहाँ तक अप हो सकता है? हो सकता है कि 115 के तरफ भी ये धीरे-धीरे जाएगा। कब तक जाएगा? जब तक 80 के नीचे क्लोज नहीं होगा। 80 के नीचे क्लोज होगा ये थियरी नेगेट हो जाएगी।
जी, तो क्या फिर ये इनके लिए एक हाई रिस्क ट्रेड है जिसमें आप एक सौ दो पे खरीद के अस्सी आपके लिए रिस्क मैनेज करने का लेवल बनता है और आगे आप उम्मीद करते हैं एक सौ पंद्रह वगैरह की, तो मतलब बहुत ज़्यादा, अ, जो है कहानी समझ में तो नहीं आती है, लेकिन आज की तारीख में अगर सत्तानवे पर है तो नीचे सत्रह रुपये पर रिस्क, अ, अ, मतलब जहां पर आप अपना एक स्टॉप लॉस जैसा कुछ रख सकते हैं और ऊपर आप को बहुत ज़्यादा मिला तो क्या मिलेगा, अठारह रुपये मिलेगा, तो नीचे सत्रह ऊपर अठारह, बीच बीच में फंसे हुए हैं।
तो आ, मैं नाम भूल गया, लेकिन भाई साहब के फैसले का आ, स्वागत करते हुए, रिस्पेक्ट करते हुए, आदर करते हुए मेरा ये कहना है कि ये हाई रिस्क नहीं, गलत ट्रेड है। लेकिन गलत ट्रेड होने के बावजूद भी जब तक अस्सी रुपए बचा रहेगा, इनके प्रॉफिटेबल होने के चांसेस बचे रहेंगे। इन बिटवीन ये नोशनल लॉस में रह सकते हैं, ये है, ये पॉसिबिलिटी है।
जी।
लेकिन 115 तक अभी भी जाने के चांसेस रहेंगे जब तक 80 के नीचे क्लोज नहीं हो।
जी। तो सैनी जी को फिर ये तय करना पड़ेगा कि क्या वो अस्सी रुपए के नीचे स्टॉप लॉस काट करके, मतलब अगर ये देखें तो बाईस रुपए का घाटा अपने हर एक शेयर पे सहने की स्थिति में है या नहीं है, उतना रिस्क ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। अगर नहीं ले सकते हैं फिर क्या करें, फिर कैसे संभलें इसमें?
नहीं ले सकते हैं तो फिर डिसाइड करें क्या करना है इनको, क्योंकि ट्रेड जो थियरी कहती है उसके पहले खत्म तो नहीं होता है कुछ। अगर बहुत गड़बड़ होता भी है तो आज के लो के नीचे का क्लोज का स्टॉप तो होना ही चाहिए, फिर वो नीचे और जा सकता है।
बिल्कुल, तो आज का लो यानी लगभग इक्यानवे रुपए मान लें उस, तो अब ये आप तय कर लीजिए कि इक्यानवे रुपए पर आप अब घाटे में निकलना चाहेंगे या अस्सी रुपए तक का इंतजार कर सकते हैं, क्योंकि अस्सी रुपए इक्यानवे से अस्सी के बीच में कहीं जाकर के फिर आपको ये फायदा दे सकता है, ये भी हो सकता है। और ये भी हो सकता है कि अस्सी तक जाए तो कोई भग-, भगवान तो है नहीं कि गारंटी लें कि नहीं अस्सी के नीचे नहीं जाएगा, अस्सी के नीचे जाएगा तो कहानी और बदल जाएगी, लेकिन अभी लगता है कि शायद अस्सी के नीचे कहानी, अ, नहीं दिख रही है। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखते हुए ये लेवल सारा ध्यान में रखिए, अपना गुणा भाग करिए, उसके हिसाब से एक फैसला लीजिए, सोच समझ करके फैसला लीजिए। जब आपने एक सौ दो पे लिया तो जैसा शोमेश जी बता रहे हैं कि वो, अ, एक बेहतर जगह नहीं थी, हालांकि उसको इस रूप में भी तो देख सकते हैं ना कि पिछला हाई निकला था निन्यानवे रुपए के आसपास का, तो इन्हें लगा कि अच्छा अब ब्रेकआउट हो गया तो अब और ऊपर जाएगा ही।
बहुत सुंदर सवाल। तो जो ब्रेकआउट पॉइंट था वो आपका स्टॉप लॉस लेवल भी तो होना चाहिए ना फिर। तो अगर वो ट्रेड था तो आपका मोमेंटम ट्रेड था, तो आपका स्टॉप लॉस भी मोमेंटम का होना चाहिए। और मोमेंटम स्टॉप,
अच्छा, उसमें एक शब्द आप इस्तेमाल करते हैं थ्रोबैक, तो मतलब उस थ्रोबैक की गुंजाइश भी तो लेनी होती ना।
हाँ देखिए, चलिए इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। आप इसकी राइज समझने की कोशिश कीजिएगा, क्यों थ्रोबैक का वेट करना चाहिए था, ब्रेकआउट पे नहीं लेना चाहिए। ओके, वैसे मैं बहुत ही, आप मुझे कंसीडर कर सकते हैं, मैं बहुत ही लेथार्जिक Investor हूँ या ट्रेडर हूँ। जब तक वो प्राइस पॉइंट, वो मेथड नहीं मिलता है, मैं काम नहीं करता। आप इसको एक एक दिन देखिए, फोर्थ अक्टूबर के कैंडल पे जाइए और मुझे बताइए कि ब्रेकआउट होने तक, ब्रेकआउट लेवल क्या है, 98 का है ना। आप मुझे बताइए कि ब्रेकआउट होने तक किसी दिन भी कंसोलिडेशन या स्टॉप है क्या?
तो किस बेसिस पे फिर ये ब्रेकआउट के बाद थ्रोबैक का वेट नहीं करना चाहिए? सिंपल क्वेश्चन है। और इसके बाद भी आपने ट्रेड करने की कोशिश की है तो फिर आपका ब्रेकआउट यानी मोमेंटम ट्रेड का स्टॉप लॉस होना चाहिए, ब्रेकआउट पॉइंट ही आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। ये मैं समझाना चाह रहा हूँ। ऐसा नहीं कि ब्रेकआउट के बाद ट्रेड नहीं कर सकते, कहीं पे स्टॉप ही नहीं है ना इसका।
जी। मतलब ये कि इस चाल में जो 79-80 के आसपास से शुरू हुई और सीधे 105 तक चली गई, इसमें ब्रेकआउट ज़रूर हुआ, लेकिन वो ब्रेकआउट असल में जहाँ से चाल शुरू हुई उसके बहुत ऊपर जाकर के हुआ, बीच में कहीं कोई कंसोलिडेशन नहीं हुआ। तो इसलिए ब्रेकआउट पे नहीं बल्कि ब्रेकआउट के बाद किसी थ्रोबैक पे लेना चाहिए, और अगर ब्रेकआउट के बाद ले भी लिया है तो ब्रेकआउट वाले पॉइंट पे ही आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। ये एक मोटी-मोटी चीज़ कॉन्सेप्ट के रूप में ज़रूर समझ करके रखनी चाहिए। ये इसमें मैंने ज़्यादा एम्फेसाइज इसलिए किया कि ये असल में ट्रेड करने की शैली जो है उसका एक एग्जाम्पल है, बिना कहे एक पाठशाला हो गई है।